हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलता है हिंदी माध्यम की कक्षा छठवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो बात करेंगे कि इस वीडियो के माध्यम से हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो हम इस वीडियो के माध्यम से जो कवर करेंगे वो है एक सरकारी आदेश। मतलब कि आज के वीडियो का टॉपिक क्या हो गया, एक सरकारी आदेश। ये सरकारी आदेश किस चैप्टर का है? तो कक्षा नौवीं के राजनीति विज्ञान के चैप्टर नंबर चार यानी कि संस्थाओं का कामकाज, इस इस चैप्टर का ये टॉपिक होने वाला है। सरकारी आदेश का मतलब क्या होता है कि सरकार के द्वारा या सरकार की तरफ से कोई आदेश निकाला जाता है, वो कैसे निकलता है उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। इसके आगे हम फिर बात करेंगे कि भाई कैसे निर्णय लिए जाते हैं, निर्णय लेने वाले लोग कौन होते हैं, उनके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। सरकारी आदेश का मतलब क्या है, तो सबसे पहले हम ये एक सवाल कर लेते हैं, इस सवाल को हम ढूंढेंगे इस वीडियो के माध्यम से या अगले वाले वीडियो के अंदर हमें ये फैसला या ये जवाब मिल ही जाएगा कि नीतिगत फैसले कौन लेता है, प्रमुख तरीके से नीतिगत फैसले किसके द्वारा लिए जाते हैं, इसका जवाब हमें मिल ही जाएगा। नीतिगत फैसले क्या कहलाते हैं? नीतिगत फैसले ऐसे जो बहुत बड़े फैसले होते हैं, जो देश की दिशा और दशा सब कुछ तय करते हैं, उन फैसलों के बारे में बात कर रहे हैं। तो वो कौन तय करता होगा या कौन लेता होगा या कैसे लिए जाते होंगे। तो ये बात तो आपकी समझ में आ गई होगी कि एक व्यक्ति के द्वारा तो नहीं लिए जा रहे होंगे, उसके पीछे पूरे कई सारे लोगों की टीम लगी होगी, उनके बाद डिस्कशन के बाद निकल कर आएगा, तब फैसले होंगे। अभी बात करें सरकारी आदेश के ऊपर, तो जो कार्यालय का ज्ञापन होता है उसको ही आप सरकारी आदेश कह सकते हैं। सामान्य तौर पर यह आदेश या ये ज्ञापन देखने पर आपको साधारण लग सकते हैं, लेकिन उनके अंदर क्या है, अगर अंदर किसी बहुत महत्वपूर्ण बात को लेकर वो आदेश या ज्ञापन निकाला गया है तो वो उतने ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। जैसे कि आप कई बार क्रिकेट मैच देखते होंगे, कई बार आप पढ़ाई करते होंगे तो चैप्टर आसान होता होगा, तो वो आपको ऐसे ही लगता है कि बहुत आसानी से आपने पढ़ लिया। कोई कोई चैप्टर बहुत टफ होता है तो आपको फिर समझ में आता है कि यार ये सब्जेक्ट भी अच्छा है। ऐसे ही कई सारे क्रिकेट मैच के हम कोई ऐसे ही कमजोर टीम से खेलते हैं तो जीत जाते हैं, लेकिन जब वही मैच कोई अच्छी टीम से होता है तब पता चलता है कि मैच की वैल्यू क्या है। तो ऐसे ही ज्ञापन या आदेश जो हैं वो सभी एक से होते हैं, जैसे क्रिकेट मैच सभी एक से होते हैं, लेकिन उसके अंदर क्या है, कैसी महत्वपूर्ण बातें हैं, वो क्या होगा वही तय करेगा कि वो कितना महत्वपूर्ण होने वाला है। हम बात कर रहे हैं तेरह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को भारत सरकार का एक आदेश आया था, इस सरकार के आदेश के ऊपर बात करेंगे। इस पर एक ज्ञापन संख्या होती है, हर एक आदेश के ऊपर एक ज्ञापन संख्या, हर एक ज्ञापन के ऊपर अपनी एक संख्या होती है। इस संख्या को आमतौर पर आदेश संख्या कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं, ओ एम नंबर कहते हैं, ऑफिस मेमोरेंडम कहलाता है। जैसे यहां पर आप संख्या देख पाए कि छत्तीस जीरो बारह इकतीस नब्बे।
तो ये एक संख्या होती है, संख्या क्यों डाली जाती है किसी भी आदेश के ऊपर? तो संख्या से ये पता चलता है वो किस वर्ष आया था, किस महीने में आया था, उसका नंबर क्या था। तो इससे क्या होता है कि बहुत आसानी से आप उस नंबर से आदेश को पता कर पाएंगे और आदेश को याद भी या ज्ञापन को याद भी आप नंबर के माध्यम से रख सकते हैं। आपके सामने दो ज्ञापन है, एक ऊपर दिया गया है, एक नीचे दिया गया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए लिखा गया है। तो आप देखें यहां पर भी ओ एम नंबर दिया गया है, इस पर भी ओ एम नंबर दिया गया है। यहां छत्तीस जीरो बारह इकतीस नब्बे है, यहां छत्तीस जीरो बारह बाईस तिरानवे है। तारीख डाल दी गई कि भाई तारीख क्या है, ये नब्बे में आया हुआ था, ये तिरानवे में आया हुआ था। हर एक ज्ञापन के अंदर उसका विषय कि किस मामले में ये ज्ञापन या आदेश निकाला जा रहा है, तो सब्जेक्ट लिखा है सत्ताईस परसेंट आरक्षण, और यहां पर लिखा है कि वो आरक्षण क्या करना है भाई, सरकारी नौकरियों के अंदर देना है। तो ये क्या है, ये आप देख पाएंगे ऐसा कुछ आदेश निकलता है इस तरीके से। इसको आप देख लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए कि ऐसे हम आदेश को निकालते हैं। यह आदेश जो आया था, जिस सरकारी आदेश के बारे में हम बात कर रहे हैं, वो आदेश होने वाला है पिछड़ा वर्ग से संबंधित आदेश होगा। अब पिछड़ा वर्ग क्या कहलाते हैं, तो जो पिछड़े लोग होते हैं उनको पिछड़ा कहेंगे, और उसका जो एक वर्ग बना दिया जाएगा वो पिछड़ा वर्ग कहलाएगा। तो बोले सर ये पिछड़े कैसे हैं? तो जो शैक्षणिक और सामाजिक तरीके से पिछड़े हैं उनको पिछड़ा कहा गया है। भारत में किस किस प्रकार से लोग पिछड़े हो सकते हैं, तो भारत में पिछड़ेपन के कई कारण हो सकते हैं। सबसे बड़ा कारण हो सकता है एक आर्थिक पिछड़ापन, दूसरा कारण हो सकता है सामाजिक पिछड़ापन, तीसरा कारण हो सकता है राजनैतिक पिछड़ापन, धार्मिक पिछड़ापन, शैक्षिक पिछड़ापन। मतलब economic, social, political, religious and educational backward, इस तरीके से आप पिछड़ेपन को बता सकते हैं। हम जो पिछड़ा वर्ग के बारे में बात करेंगे तो वो पिछड़ा वर्ग क्या है, वो पिछड़ा वर्ग सिर्फ इन दो वर्ग के ऊपर बात करेगा, सॉरी वो किस कर किस पर बात करेगा, सामाजिक, सामाजिक और किस पर, शैक्षिक पर, इन दो पर बात होगी। और इनमें जो पीछ, पीछे होंगे उनको ही हम क्या कहते हैं आजकल, अदर बैकवर्ड क्लास। उस टाइम पर क्या कहते हैं, सोशल इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास। उस टाइम पर इसको नाम दिया गया था S E B C, social economic backward class, सामाजिक शैक्षिक पिछड़ा वर्ग, है ना, तो ये नाम दिया गया था। अब ये जो आदेश आया था, आपने देखा था कि जो आरक्षण के बारे में, पिछड़ा वर्ग के बारे में आया था, तो देखने पर तो आपको ये सामान्य आदेश ही लगने वाला है, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण आदेश था। इस पर कई वर्षों तक विवाद रहा था या ये लाइमलाइट में रहा था, चर्चा में रहा था। क्या था इस आदेश के अंदर? तो इस आदेश के अंदर पिछड़ा वर्ग को 27% आरक्षण देने की बात की गई थी कि पिछड़ा वर्ग को 27% आरक्षण दे देंगे। तो ये भी आदेश आया था, तो इस आदेश पर हस्ताक्षर किसके हुआ करते थे? इस आदेश पर हस्ताक्षर थे कार्मिक जन शिकायत और पेंशन मंत्रालय के।
और कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग के संयुक्त सचिव के यहाँ पर हस्ताक्षर थे, जिनने अपने हस्ताक्षर, जैसे मैं कर देता हूँ यहाँ पर हस्ताक्षर के ऐसे कर दिए यहाँ पर, है ना, ये हस्ताक्षर हो गए। तो ये हस्ताक्षर यहाँ पर इस तरीके से किए गए। तो हमको ये समझना है यहाँ पर अभी और आगे आने वाले वीडियो में, क्या ये व्यक्ति हस्ताक्षर के माध्यम से आदेश जारी करवा सकता है, क्या ये आदेश इसी के द्वारा, क्या यह फैसला इसी के द्वारा यहां पर लिया गया होगा? तो ऐसा तो नहीं होगा। तो हम बात करेंगे आगे कि क्या होता है, कैसे हस्ताक्षर होते हैं, फैसले कैसे होते हैं, लेकिन हम ये समझ रहे हैं कि इस आदेश के ऊपर किसके हस्ताक्षर थे, कार्मिक जन शिकायत और पेंशन मंत्रालय के कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग के संयुक्त सचिव के यहां पर हस्ताक्षर थे। यह सरकार का एक नीतिगत फैसला था जो समाज के एक बड़े वर्ग को कुछ राहत देने का काम करने वाला था। यह क्या था? शैक्षिक और सामाजिक दृष्टि से पिछड़े लोगों के लिए आरक्षण की व्यवस्था यहां पर करता है। वो आरक्षण कितना है? 27% की बात की गई। अब आरक्षण जैसे ही शब्द आता है तो आरक्षण का मतलब क्या होता है, मतलब ये अर्थ क्या होगा और इसको लगाते क्यों हैं, ये दो सवाल हम करेंगे। अर्थ होता है कि सीट को या स्थान को आरक्षित या स्थान को सुरक्षित रखना है ना, स्थान को सुरक्षित रखना। कैसा स्थान? तो स्थान जो होगा वो नौकरी के अंदर, राजनीति के अंदर वो स्थान उस व्यक्ति या उस पर्टिकुलर वर्ग के लिए, उस विशेष वर्ग के लिए सुरक्षित रखना, उसको क्या कहेंगे? आरक्षण कह सकते हैं। क्यों लगाते हैं? तो आप समझिए कि आरक्षण लगाने की जो व्यवस्था है कि जो पीछे रह गए हैं लोग उनको बराबर की एक लाइन मिलाना। सबके घर में चार पांच भाई बहन अगर होते हैं तो आप देखेंगे सबका स्तर एक सा नहीं होता है, किसी का अच्छा होता है, किसी का मध्यम होता है और किसी का कमजोर होता है। जिसका कमजोर होता है उसके लिए पूरा घर चिंतित होता है कि इसको भी हम अपने जैसा बनाएं और अपने जैसा आगे लाएं और ये आगे तरक्की कर पाए। तो भारत के अंदर अगर बात करेंगे तो भारत में रहने वाले सभी नागरिक भारत की संतान कहे जाते हैं। मतलब सभी क्या है कि भारत के पुत्र और पुत्रियां हैं। मतलब इसमें से अगर कोई वर्ग पीछे रह जाएगा तो उसके लिए कुछ स्पेशल व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो ऐसे ही स्पेशल व्यवस्था की गई थी कुछ वर्गों के लिए। तो अभी तक जो आरक्षण की व्यवस्था थी वो अनुसूचित जाति के लिए और अनुसूचित जनजाति के लिए थी। अनुसूचित जाति मतलब सामान्य तौर पर आप इसको एससी कहते हैं और अनुसूचित जनजाति मतलब सामान्य तौर पर आप इसको एसटी कहते हैं। इनकी व्यवस्था क्यों की गई थी? क्योंकि ये राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक सभी प्रकार से पिछड़े हुए थे। इस कारण से इनको सबके बराबर लाने के लिए आरक्षण की बात की गई। कहां कहां आरक्षण मिलेगा इनको? सरकार में, मतलब संसद के अंदर, सरकार में, सॉरी संसद के अंदर हम लिख दें राजनीतिक आरक्षण कह दें। यहां पर क्या होगा? राजनीति में आरक्षण होगा इनका, और दूसरा कहां होगा? नौकरी के अंदर आरक्षण होगा। तो शुरुआत जो हुई थी संविधान जिसे लगा था वो इन दो लोगों के लिए आरक्षण की बात की गई। अब एक तीसरा वर्ग भी मिला, तीसरा वर्ग जिसको आप पिछड़ा वर्ग कहते हैं। पिछड़ा वर्ग का मतलब क्या हो गया? पिछड़ा वर्ग का मतलब हो गया कि ऐसा वर्ग जो सामाजिक, आ, शैक्षिक तरीके से क्या है, पिछड़ा है। सोशल एक एजुकेशनल बैकवर्ड क्लास है ना, ये एसबीसीई का मतलब क्या है कि जो सामाजिक और शैक्षिक तरीके से पिछड़े हैं उनको आरक्षण की व्यवस्था की गई। इनको आरक्षण किस तौर से किसमें दिया जाएगा? शिक्षा में दिया जाएगा और नौकरी में दिया जाएगा। किसमें देंगे? शिक्षा और नौकरी में इनको आरक्षण की व्यवस्था की जाएगी। इनको कहां मिल रहा था? इनको शिक्षा, नौकरी और राजनीति सब में दिया जाएगा। शिक्षा, नौकरी और राजनीति सभी चीज में इनको आरक्षण दिया जा रहा था। पिछड़ा वर्ग को अभी तक किसमें दिया गया था उस टाइम पर? उसको सिर्फ शिक्षा में और किसमें दिया गया था आरक्षण, और आ, आ, आपका नौकरी के अंदर दिया गया था। तो ऐसे हमने यहां पर यह देखा कैसे आप सरकारी आदेश के बारे में जाने, किसने हस्ताक्षर किया, आदेश कैसा होता है और आदेश किसी पर्टिकुलर विषय को लेकर आता है। जैसे हमने बात की कि यहां पर आदेश जो आया था वो 27% ओबीसी के आरक्षण को लेकर आया था, उस पर कुछ लोगों ने हस्ताक्षर किए थे। अगले वीडियो में जानेंगे कि यह निर्णय किसने किया होगा, हस्ताक्षर करने वाला व्यक्ति कौन था और निर्णय किसने किया होगा, हस्ताक्षर उसने कैसे किया और निर्णय किसके द्वारा किया गया, कैसे कैसे होता है, ये सारी बातें हम अगले वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स ने आपकी सुविधा के लिए अपनी एक वेबसाइट बनाई है, magnet brains डॉट कॉम। इस वेबसाइट पर जाकर आप क्या कर सकते हैं, यहां पर आपको वीडियो बहुत सिस्टमेटिक तरीके से आपके कोर्स के हिसाब से, आपकी क्लास के हिसाब से, आपके विषय के हिसाब से, आपके चैप्टर के हिसाब से आपको वीडियो देखने को मिल सकते हैं। मतलब कि वीडियो सर्च करने में आपको यहां पर किसी प्रकार की परेशानी नहीं है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। आप गूगल पर टाइप करेंगे या सर्च बार में टाइप करेंगे magnet brains डॉट कॉम, आप हमारी वेबसाइट पर पहुंचेंगे, कोर्सेस में जाएंगे, यहां से कोई एक कोर्स चुनेंगे। आप हिंदी माध्यम से पढ़ रहे हैं तो आपने क्या किया, मीडियम सेलेक्ट कर लिया Hindi, CBSE seven to twelfth Hindi आपने सेलेक्ट किया। फिर आपको चूंकि आप किस क्लास के विद्यार्थी हैं तो आप class 9th के हैं तो आपने यहां पर class 9th को चुना। जैसे ही आप class 9th चुनेंगे तो 9th के सारे सब्जेक्ट आपके सामने हैं, सारे सब्जेक्ट आपके सामने है। तो मान लीजिए कि हम राजनीति विज्ञान पढ़ रहे हैं, ये राजनीति विज्ञान है, आपकी पुस्तक का नाम है लोकतांत्रिक राजनीति-1। तो यहां पर आपने वॉच now पर जैसे क्लिक किया तो इसके क्या होंगे, सारे चैप्टर्स ओपन हो जाएंगे एक एक करके, है ना। कैसे होंगे, जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये पूरा चैप्टर वाइज सिलेबस आ गया। अब कौन सा चैप्टर देखना है, पहला चैप्टर देखना है, क्लिक करो उस पर, इसके सारे टॉपिक खुल जाएंगे और जो टॉपिक देखना है उसके आगे वॉच now लिखा है, आप वीडियो वहां पर आसानी से देख पाए। आपको यहां पर ये, ये भी पता चल जाएगा कि हर एक चैप्टर के अंदर कितने वीडियो, जैसे चैप्टर नंबर 1 के अंदर आप देखेंगे टोटल 18 वीडियो आपको देखने को मिलेंगे। इसमें सब कुछ कवर किया गया, आपके concept video, NCERT solution, one shot revision, MCQ और जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं सब कुछ इसके अंतर्गत डाली गई है। आपको सब कुछ देखने को यहां पर मिलेगा। कोई भी वीडियो देखते हैं तो इस तरीके से वीडियो चलेगा और वीडियो के बाद अगले वीडियो पर जाना है तो आपकी सुविधा के लिए एक और चीज बनाई गई है, क्या, नेक्स्ट बटन बनाया गया है। इससे आपकी समय की बचत होगी और आप आसानी से अगले वीडियो पर पहुंच जाएंगे।
जैसा कि आप जानते हैं कि magnet brains hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए सातवीं से लेकर बारहवीं तक का पूरा सिलेबस बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। ये सिलेबस आपको वीडियोस के माध्यम से मिल रहा है। हम हर एक चैप्टर का वीडियो बनाते हैं, उसके कॉन्सेप्ट वीडियो बनाते हैं, उसके एनसीईआरटी सॉल्यूशन, एमसीक्यू, सब कुछ के वीडियो आपको मिलते हैं। तो वीडियो कैसे प्राप्त करेंगे? तो प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल magnet brains hindi को सब्सक्राइब करेंगे। जो भी वीडियो आता है, जो भी सेशंस होते हैं, लाइव सेशन या आपके रिकॉर्डेड सेशन, जो भी वीडियो आपके सामने आता है उसको तुरंत लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे ताकि सभी लोग इस चीज का फायदा उठा सकें, ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ सकें। कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट भी जरूर करें और आप हमें भी बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।